IDTV indradhanush.
विपक्ष के नए गठबंधन का नाम india रखा गया है। nda के सामने विपक्ष की ओर से india बना है। आई से india, एन से नेशनल, डी से डेवलपमेंट, आई से इंक्लूसिव और ए से अलायंस है। नाम फाइनल होते ही टीएमसी के सांसद ने ट्वीट किया, चक दे india. वहीं उद्धव ठाकरे की पार्टी की ओर से ट्वीट किया गया, इस बार 2024 में team India versus team NDA, चक दे india. बैठक से पहले यह चर्चा थी कि विपक्ष के गठबंधन का नाम यूपीए ही रहेगा या कुछ और। हालांकि पटना वाली बैठक से यह संकेत मिल गए थे कि नाम अलग होगा। विपक्ष की ओर से इस नाम का आइडिया कहां से आया और उसके पीछे की आखिर कहानी क्या है? माना जा रहा है कि आने वाले वक्त में india वाले दाव से bjp को दिक्कत हो सकती है। india के पीछे आइडिया राहुल गांधी का कहा जा रहा है। राहुल गांधी के बयान पिछले दिनों से लगातार आ रहे थे, उनमें इसकी छाप है। विपक्ष के गठबंधन का नामकरण भले ही आज हुआ है, लेकिन इसकी चर्चा पहले ही शुरू हो गई थी। india नाम के पीछे राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को जोड़ा जा रहा है। इस यात्रा को लेकर congress की ओर से कहा गया कि भारत जोड़ो यात्रा ने बहुत अंतर पैदा किया है। यात्रा के दौरान राहुल गांधी बार-बार यह कहते थे कि भारत जोड़ने निकले हैं। यात्रा के बाद उनकी ओर से कई बार यह कहा गया कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूं। ऐसा नहीं कि इस नाम के पीछे सिर्फ यही सोच है, एक दूसरी सोच भी है जिसका असर आज ही बेंगलुरु वाली बैठक में दिखा। 2024 से पहले india गठबंधन का जो नाम दिया गया है उसके पीछे एक ऐसी भी सोच है जिससे bjp भी उलझन में है। बेंगलुरु वाली बैठक में इसका असर भी देखने को मिला, जब ममता बनर्जी ने कहा कि BJP can you challenge India. आने वाले वक्त में सभी विपक्षी दलों की ओर से ऐसा सुनने को मिलेगा। विपक्ष की ओर से जो नाम तय किया गया है उसके बाद india संबोधित करते हुए bjp के लिए हमला करना आसान नहीं होगा। बेंगलुरु में राहुल गांधी ने एक बार फिर अपने उसी अंदाज में केंद्र की मोदी सरकार पर निशाना साधा और उसके सेंटर में india को रखा। इधर नामकरण के बाद ममता बनर्जी काफी उत्साहित दिखी। उन्होंने कहा, हमारे गठबंधन के नए नाम india रखने का फैसला हुआ। bjp क्या आप चैलेंज कर सकती है india को? nda क्या india को चैलेंज कर सकता है? क्या कोई भी india को चुनौती दे सकता है?
हम लोगों ने आज सब मिलके एक रियल चैलेंज लिया है। डिटेल्स खड़गे जी ने आपको फुल फ्लेजेड नाम बताया, लेकिन इसका शॉर्ट फॉर्म में होता है india.
Let us challenge India. NDA, can you challenge India? Bhajpa, can you challenge India?
बहरहाल अब विपक्षी को एक नया नाम मिल गया है और नई ऊर्जा के साथ सभी अब अगली तैयारी में जुट गए हैं। अब मुंबई की बैठक में सीटों के बंटवारे पर चर्चा होगी।
IDTV indradhanush.